हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों अखरोट के फ़ायदों की। जी हाँ दोस्तों, डायबिटीज़ और दिल की बीमारी में अखरोट के क्या फ़ायदे हैं उसके बारे में डिटेल जानकारी लेंगे और अखरोट के अन्य फ़ायदे और उसके कुछ नुकसान के बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों, आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। और मैं आपको बताऊं कि अखरोट एक शानदार ड्राई फ्रूट तो है ही, लेकिन इसका अगर रोज़ाना सेवन किया जाए तो ये कई बीमारियों से भी हमें बचाता है। आज हम अखरोट के कुछ खास फ़ायदों के बारे में और उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि डायबिटीज़ में अखरोट के क्या फ़ायदे हैं। तो आप समझिए दोस्तों कि भीगे हुए अखरोट खाने का सबसे पहला फ़ायदा अगर कोई मिलता है तो वो डायबिटीज़ के मरीजों को मिलता है, क्योंकि इससे ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। और आप अगर रोज़ाना रूटीन में दो से तीन अखरोट भी खा पाते हैं तो ये आपको टाइप टू डायबिटीज़ के खतरे से बचा सकता है और अगर आपको डायबिटीज़ है तो उसको नियंत्रित कर सकता है। तो ध्यान दीजिएगा। फिर दोस्तों अगली बात करें कि दिल के लिए फ़ायदेमंद है। अखरोट भिगोकर खाना आपके दिल के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है दोस्तों, जो कहीं ना कहीं ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में सहायक होता है और दिल की अन्य बीमारियों से भी आपको दूर रखता है। दोस्तों इसके अलावा बॉडी में गुड कोलेस्ट्रॉल को बनाने में और बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी अखरोट का एक अहम रोल है। फिर अगली बात करें दोस्तों कि कैंसर को रोकने में भी सक्षम है अखरोट। एक रिसर्च की माने तो रोज़ाना अखरोट खाना आपको प्रोस्टेट कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर और कोलोरेक्टल कैंसर जैसे खतरनाक कैंसर से दूरी बनाए रखने में मदद करता है। और दोस्तों ऐसा इसलिए है क्योंकि अखरोट में कुछ पॉलीफिनॉल इलॉगिटेनिन्स पाए जाते हैं जो कैंसर से लड़ने में आपकी सहायता करते हैं, आपकी मदद करते हैं। फिर दोस्तों आगे मैं बताऊं आपको कि ये immunity को भी बढ़ाता है। जी हाँ दोस्तों, अखरोट सिर्फ एक ड्राई फ्रूट ही नहीं बल्कि एक immunity बूस्टर भी है और इसके एंटीऑक्सीडेंट तत्व जो हैं वो आपकी इम्यून सिस्टम को मजबूत करते हैं और साथ ही साथ आपको हेल्दी और फिट भी बनाए रखते हैं। तो दोस्तों किसी भी स्थिति में आप ड्राई फ्रूट्स अगर कोई भी खाते हैं तो उसमें अखरोट को ज़रूर शामिल करें। ये निश्चित रूप से आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगा, आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाए रखेगा। फिर बात करते हैं दोस्तों अखरोट के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स की। जी हाँ दोस्तों, अखरोट के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, यानी जब भी आप अखरोट खाएं तो सीमित मात्रा में खाएं। अगर आप ज़्यादा अखरोट खाएंगे तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि आपको त्वचा संबंधी कुछ दिक्कत हो सकती है दोस्तों, आपको डायरिया हो सकता है। फिर मैं बताऊं आपको कि अगर आप ज़्यादा अखरोट खाएंगे तो आपको जी मचलाने संबंधी समस्या हो सकती है, यानी पाचन से संबंधित कुछ दिक्कत हो सकती है। तो अधिक मात्रा में अखरोट ना खाएं, लेकिन सीमित मात्रा में खा सकते हैं और वो आपके लिए फ़ायदेमंद भी है। एक और बात है दोस्तों कि जो प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं उन्हें अखरोट से दूरी बनाए रखनी चाहिए, हो सके तो ना खाएं और अगर खाएं तो बहुत ही सीमित मात्रा में खाएं, कभी-कभार खा लें।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और अगर दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you.